अब हम आपको एक ऐसे तथ्य से वाकिफ कराएंगे जो शायद ही आपने कभी सुना होगा। तेजाब से हमला हुआ, ये बात सुनते ही हम सभी के जहन में एक लड़की की तस्वीर आती है। चेहरा छुपाई एक लड़की, पट्टियों में लिपटी एक लड़की। ये सच भी है, ऐसी घटनाएं ज्यादातर महिलाओं के साथ होती हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एसिड अटैक के विक्टिम सिर्फ और सिर्फ महिलाएं होती हैं, बल्कि पुरुषों पर भी एसिड से हमले होते हैं। यह अलग बात है कि कोई भी इस पर बात नहीं करता, इन मामलों को कभी भी गंभीरता से नहीं लिया जाता या फिर कभी किसी के दिमाग में नहीं आता कि पुरुषों पर भी एसिड से हमला हो सकता है। एसिड अटैक का मकसद हत्या नहीं होता, ये लगातार हम अपने खास शो पोस्टमार्टम में आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि उससे भी बुरा होता है। हमला करने वाला इंसान को इतना ज्यादा कुरूप बना देना चाहता है कि कोई भी उसे देखना तो दूर, उसे पसंद ना करे, वो उससे प्रेम ना करे, उससे शादी ना करे, वो बस एक सामान्य जिंदगी भी ना जी सके। हाल ही में पुरुषों पर भी कई हमले सामने आए। वो हमले क्या रहे, कहां कहां पर हुए, वो भी हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली घटना की बात करते हैं। पहली घटना बुलंदशहर की है, जहां लड़की लड़के के घर पहुंची, लड़का सो रहा था। लड़की ने सोते समय ही लड़के पर तेजाब डाल दिया। शाम को उसी दिन उस लड़के की शादी थी। पीड़ित के मुताबिक लड़की 1 साल से उससे शादी के लिए कह रही थी, लेकिन वो शादी नहीं करना चाहता था। लड़की ने पुलिस को बताया वो लड़के की दूसरी जगह शादी से दुखी थी, इसीलिए लड़के से बदला लेने के लिए उसने इस वारदात को अंजाम दे दिया। ऐसी कई कहानियां हैं जिसके विक्टिम्स लड़के भी हैं। दूसरी घटना की बात करते हैं। दूसरी घटना नई दिल्ली के विकासपुरी की है। लड़की प्रेमी के साथ ही उसकी बाइक के पीछे बैठी थी। उसने पर्स में रखी तेजाब की बोतल को निकाला, लड़के पर उड़ेल दिया। शुरुआत में ना लड़के को और ना ही पुलिस को पता चला कि हमला आखिरकार किया किसने। बाद में सीसीटीवी फुटेज में पता चला कि हमला पीछे बैठी लड़की ने किया था। लड़की ने बताया पीड़ित लड़के ने उससे शादी करने से इनकार कर दिया था, इसीलिए उसने तेजाब से हमला कर दिया ताकि उससे वो शादी नहीं कर सकती तो कोई और भी शादी ना करे। दोनों ही मामलों में एक बात बहुत कॉमन है, प्यार में रिजेक्शन, बदला और जिंदगी बर्बाद करने का जुनून। लेकिन पुरुष पर तेजाबी हमले की वजह सिर्फ प्रेम और धोखा नहीं होती, बल्कि पड़ोस में हो रहा झगड़ा, परिवार को बर्बाद करने की मंशा से भी यह हमला किया जाता है। इसीलिए कहानी दोनों तरफ की है, सिर्फ महिलाओं की बात नहीं बल्कि पुरुषों की भी बात है। तीसरी घटना की बात करते हैं। तीसरी घटना 2 साल के छोटे बच्चे की है। 2 साल का बच्चा अपने घर के बाहर खेल रहा था, कोई उसे उठा कर ले गया। अगले दिन आदित्य घर के करीब सड़क पर अधमरी हालात में मिला। उसका चेहरा बुरी तरीके से झुलसा था, उसे तेजाब से जला दिया गया था। उसके चेहरे का बायां हिस्सा जल चुका था, उसकी बाईं आंख बंद नहीं होती है। अब वो आंख खोलकर सोता है, वो किसी अजनबी से बात नहीं करता। ये हमला क्यों हुआ ये भी जानिए। आदित्य की मां का कोई व्यक्ति पीछा कर रहा था। एक स्टॉकर ने उसे सबक सिखाने के लिए उसके 2 साल के मासूम बच्चे आदित्य के साथ में इस तरीके की घिनौनी वारदात को अंजाम दिया। उसके हाथ नहीं कांपे जब उसने आदित्य पर हमला किया। चौथी घटना की बात करते हैं। उपेंद्र महज 16 साल का है। पड़ोसियों ने इस बच्चे पर तेजाब डाल दिया, सिर्फ इसीलिए क्योंकि पड़ोसियों के उपेंद्र से उनके बच्चों की दोस्ती उन्हें नामंजूर थी। दोनों परिवारों में इसी बात को लेकर विवाद था, दोनों घरों के बच्चे आपस में ना मिले। एक दिन उपेंद्र को अकेला पाया गया, उस पर तेजाब से हमला किया गया। उपेंद्र की दोनों आंखें खराब हो चुकी हैं। वो आगे की पढ़ाई कैसे पूरी करेगा, उसके मां बाप को कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। ऐसे पुरुषों और महिलाओं को हमारा सलाम है जिनके ऊपर तेजाब फेंकते हुए किसी ने सोचा कि इनकी जिंदगी को खत्म कर दिया जाएगा, पर इन लोगों ने पुनर्जन्म लिया, हिंसा की नफरत को ठेंगा दिखाया। तो साफ तौर पर ये कहानी है जो हम आपको, कहानी नहीं ये हकीकत है जो हम आपको बताने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि महिलाओं, पुरुषों, बच्चों, इन सभी के ऊपर एसिड से हमला हो रहा है। हमारा देश, हमारा सख्त कानून, हमारा सुप्रीम कोर्ट, हम उन सभी से एक गुहार लगाना चाहते हैं कि आखिरकार जो नियम कानून सख्ती के साथ में बनाए गए हैं वो जमीन पर कब उतरेंगे। इनकी असमत पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। आज हम सभी को एक जिम्मेदार समाज होने के नाते कुछ फैसले करने पड़ेंगे, हम सभी के लिए करने पड़ेंगे। हम सिर्फ सरकार और कानून के भरोसे नहीं बैठ सकते। हमारे पास में अगर कोई भी गैर कानूनी तरीके से एसिड बेचता है तो तुरंत हमें उसके खिलाफ तत्काल शिकायत करनी चाहिए एक जिम्मेदार नागरिक की तरह। दूसरी बात यह भी है कि जब हम किसी भी तेजाब पीड़ित लड़की को, लड़के को, बच्चे को, किसी भी व्यक्ति को देखकर अपना मुंह मोड़ते हैं या उनसे घिन करने लगते हैं, क्योंकि समाज में सामाजिक बहिष्कार उन लड़कियों का, उन पुरुषों का, उन बच्चों का होता है, लोग उन्हें देखकर अलग अलग तरीके का मुंह बनाते हैं। तो ये याद रखना चाहिए कि हम उन्हें एक ऐसे गुनाह की सजा दे रहे हैं जो उन्होंने कुछ किया ही नहीं। उन अपराधियों को हम ताकत दे रहे हैं जो सजा के हकदार हैं। अगर इस अपराध को हम सब ने मिलकर नहीं रोका तो याद रखिएगा इसका अगला शिकार हम और आप भी हो सकते हैं। ये मत भूलिए कि इनके शरीर और चेहरे तो जल गए हैं, लेकिन फिर भी ये सड़कों पर उतरकर अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, जो शायद हिम्मत हम और आप कभी नहीं जुटा पाएंगे, अपने लिए नहीं बल्कि हमारे लिए और हमारे समाज के लिए, ताकि इस तेजाब से और जिंदगियां ना जलें। नमस्कार।